आप प्याज के यह फायदे जानकर हैरान रह जाएंगे।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
प्याज खाने को स्वादिष्ट बनाने का काम तो करता ही है, साथ ही यह एक बेहतरीन ओषधि भी है। कई बीमारियों में यह रामबाण दवा के रूप में भी काम करता है। सलाद के रूप में खाया जाने वाला कच्चा प्याज हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है। शायद आपको इसकी गंध पसंद न हो, लेकिन इसके ये गुण जानकर आप इसे उपयोग करना शुरू कर देंगे। आइए जानते हैं प्याज से होने वाले फायदे। एक, गर्मियों में कच्चा प्याज खाने से लू नहीं लगती। दो, अगर आपके बाल गिरते हैं तो सर में कच्चे प्याज का रस लगाना शुरू कर दीजिए, इससे आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। तीन, अगर आपको पथरी की शिकायत है तो प्याज आपके लिए बहुत उपयोगी है। प्याज का सेवन पथरी की समस्या को कम करता है। प्याज खाने से कब्ज की बीमारी से छुटकारा पाया जा सकता है। अगर आपको कब्ज रहती है तो कच्चा प्याज खाना शुरू कर दे। कच्चा प्याज ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। रोजाना प्याज का सेवन आपके शरीर से खून की कमी को दूर करता है। अगर आपको डायबिटीज है तो कच्चा प्याज आपके लिए बहुत उपयोगी हो सकता है। प्याज के रस का सेवन सुबह खाली पेट करने से पथरी पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है। प्याज के सेवन से खून गाढ़ा होता है। मिर्गी, हिस्टीरिया और पांडुरोग में भी प्याज का सेवन फायदेमंद है। नाक से यदि खून निकल रहा हो तो प्याज को सूंघने से लाभ होता है। सरसों के तेल और प्याज का रस मिलाकर मालिश करने से गठिया और जोड़ों की दर्द में आराम मिलता है। प्याज खाने से कब्ज दूर होती है। प्याज पेट, ब्रेस्ट और प्रोस्टेट कैंसर से बचाता है। इस वीडियो में बताई गई बातें कोई डॉक्टरी परामर्श नहीं है, ये सब मेरी इंटरनेट पर खोज का नतीजा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।